आप देख रहे हैं TNB IPL 2021 का खिताब जीतने के बाद महिंदर सिंग धोनी ने एक बार फिर बड़ा बयान दिया है 40 साल के मिस धोनी से जब सवाल हुआ कि क्या अगले साल भी हमें थाला का जादू देखने को मिलेगा तब MS धोनी ने जवाब दिया कि अभी उन्होंने कुछ छोड़ा नहीं है ऐसे में बता दे कि फैंस को अगले साल भी अपने फेवरिट कप्तान यानी MS धोनी का जलवा देखने को मिल सकता है कॉमेंटेटर हर्शा भोगले ने IPL 2021 के फाइनल के बाद महेंदर सिंग धोनी से सवाल किया कि क्या आप अगले साल भी क्रिकेट खेलते वे दिखाई नेगे तब ऐसे में MS धोनी ने कहा कि ये उनके उपर नहीं बलकि BCCI पर नर्भर करता है साथ ही उनने बताये क्योंकि दो नई टीमें आ रही हैं रिटेन करने के लिए नियम बनेंगे ऐसे में चिर्णई सुपर किंग्स के लिए जो भी बेस्ट होगा वो वही करेंगे आगी कप्तान महिंदर सिंग धोनी ने कहा कि CSK के लिए एक अच्छा ग्रूप तयार करना ही हर केसी का लक्ष है ऐसे में जब हर्शा भोगले ने कहा कि आप इस बात पर गर्व कर सकते हैं कि आप अपने पीछे इतनी बड़ी लेगेसी छोड़ कर जा रहे हैं इसी बात पर धोनी ने पलट कर जवाब दिया कि उन्होंने अभी कुछ छोड़ा नहीं है आपको बता दे कि महिंदर सिंग धोनी की अगुआई में चन्नेई सुपर केंग्स का ये चौथा IPL खिताब है धोनी ने अपनी कप्तानी में चन्नेई को 2010, 2011, 2018, 2021 में IPL की ट्रॉफी जितवाई है मुंबई इंडिन्स की कप्तान रोहिच शर्मा के बाद अब महिंदर सिंग धोनी के नाम ही सबसे ज़ादा IPL खिताब जीतने का रिकार्ड हो गया है वही IPL 2021 के फाइनल मैच की बात करे तो कोलकता ने टॉस जीत कर पहले बॉलिंग चुनी चिन्नेई ने पहले बैटिंग करते वे 192 रनों का स्कोर खरा किया कोलकता को शांदार शुरुवात मिली लेकिन बाद में चिन्नेई की बहतरी बॉलिंग के आगे कोलकता पूरी तरफ फेल हो गई देश और दुनिया की तमाम अपडेट के लिए लॉग इन करें www.thenationalbulletin.in